दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। यहाँ पर आपके पांच अलग-अलग नोटिस निकाले गए हैं, तो बारी-बारी से हम यहाँ पर सभी नोटिस को डिस्कस करने वाले हैं। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है व्यावसायिक शिक्षा विभाग में। ये नोटिस आपका सात दिसंबर को निकाला गया है। पोस्ट यहाँ पर आपकी लेब इंस्ट्रक्टर के लिए रहने वाली है। बात करें आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्टों के बारे में, तो टोटल यहाँ पर आपकी पंद्रह पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है electrical, electrical and electronic engineering में, आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने डिप्लोमा किया है इन्हीं ब्रांचों में, मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपकी वर्क लोकेशन के बारे में, तो वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर रहने वाली है। अगला नोटिस भी आपका निकाला गया है व्यावसायिक शिक्षा विभाग की तरफ से। यहाँ पर आपकी लेब इंस्ट्रक्टर पोस्ट पर वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर आपकी पंद्रह पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। ये भी आपकी थर्ड पार्टी बेस्ड जॉब रहने वाली है। मेल और फीमेल यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको तेईस हज़ार छः सौ रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। बात कर लेते हैं आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर आपने बी बी टेक किया है ऑटोमोबाइल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है। अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है व्यावसायिक शिक्षा विभाग की तरफ से। यहाँ पर आपकी लेब इंस्ट्रक्टर पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। टोटल यहाँ पर आपकी पाँच पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको तेईस हज़ार छः सौ रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी। वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर और हरदोई रहने वाली है। बात करें आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में, अगर आपने बी बी टेक किया है Civil या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है। अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल या फिर Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे।
अगली वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है व्यावसायिक शिक्षा विभाग की तरफ से। पोस्ट यहाँ पर आपकी लेब इंस्ट्रक्टर के लिए रहेगी। टोटल यहाँ पर आपकी आठ पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। थर्ड पार्टी बेस्ड जॉब है। मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए। मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी चालीस साल रखी गई है। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आपके पास एक साल का वर्क एक्सपीरियंस है। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है इन्हीं ब्रांचों में मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से। पोस्ट यहाँ पर आपकी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर के लिए रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने डिप्लोमा किया है कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी यहाँ पर आपको चालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिल जाएगी और इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए मिनिमम आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो जिन लोगों ने भी डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।